Hello friends, welcome back to my youtube channel let's learn PSIR. So friends, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही बढ़िया होंगे, बहुत ही मस्त होंगे और काफ़ी बेहतरीन तरीके से अपने पढ़ाई को कंटिन्यू कर रहे होंगे। सो फ्रेंड्स, आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट के one of the eminent scholar, one of the eminent thinker Jean Bodin के बारे में। So friends, be energetic and let's get started. तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं हम लोग Jean bodin सीरीज के पहले वीडियो जो कि उनके इंट्रोडक्शन पे बेस्ड होने वाला है, उनके दिए गए एक प्यारे से कोट के साथ। No one has the right to dictate another's belief and religion should not be used as a tool of political operation. Friends, ये जो कोट आप देख रहे हैं ये Jean bodin के द्वारा दिया गया है, जिसके माध्यम से वो बताना चाहते हैं, समझाना चाहते हैं कि अगर किसी का मान लीजिए कोई रिलीजियस बिलीफ है, किसी का अगर कोई धार्मिक विश्वास है, तो उस पर किसी थर्ड पर्सन का कंट्रोल नहीं होना चाहिए, ठीक है। और उनको ये भी कहते हैं कि रिलीजन को यानी कि धर्म को कभी भी पॉलिटिकल ऑपरेशन का टूल नहीं बनाना चाहिए, ठीक है। कभी भी अपने पॉलिटिकल इंटरेस्ट को फुलफिल करने के लिए धर्म को एज ए टूल यूज नहीं करना चाहिए, ये बहुत ही गलत है, ठीक है। अगर कोई किसी के प्रति बिलीफ रखता है, धार्मिक को लेकर के अपना कोई धार्मिक विश्वास रखता है, तो उस पर किसी थर्ड पर्सन का राइट नहीं बनता है कि उस पर वो कमेंट करे या उसको वो कंट्रोल करे, ठीक है। वो सॉवरेन है, अपना कोई भी अपना इंडिविजुअल का अपना कोई बिलीफ हो सकता है, वो अपना बिलीफ रख सकता है किसी भी रिलीजन को लेकर के। फ्रेंड्स, मेरा जो इतने मेरा जो वीडियोस होता है उसमें जो इतना कोट करने का जो मतलब पॉइंट ऑफ व्यू होता है, उसका मेरा मेन मोटिव ये होता है कि क्या करता है ना कि एग्जाम में अक्सर क्या होता है कि किसी के किसी थिंकर के या किसी स्कॉलर के कोट को उठा करके डाल दिया जाता है कि ये स्टेटमेंट किन स्कॉलर का है या स्टेटमेंट किन के द्वारा दिया गया है या किस संदर्भ में बोला गया है, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ कि मैं जितने सारे कोट को यूज़ करता हूँ उसको आप अच्छे तरीके से ग्रैस्प कर लो, ताकि एग्जाम में अगर आपको इनके स्टेटमेंट्स बना करके क्वेश्चन दिया जाए तो आप इजिली उस क्वेश्चन के साथ डील कर सकते हो। Got it? तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग अब आगे बढ़ते हैं और हम लोग ये समझते हैं कि हम लोग Jean bodin के सीरीज को किस तरीके से कंप्लीट करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आज ये हमारा पहला वीडियो यानी इस सीरीज के पहला पार्ट जो कि उनके इंट्रोडक्शन, उनके बायोग्राफी पे बेस्ड होने वाला है, ठीक है। इनके सेकंड वीडियो में हम लोग देखेंगे कि Jean bodin का स्टेट को लेकर के क्या पॉइंट ऑफ व्यू था, कि स्टेट कैसा होना चाहिए। थर्ड वीडियो में हम लोग समझेंगे कि ये एब्सोल्यूट सॉवरेनिटी यानी कि सॉवरेनिटी के बारे में क्या बात करते हैं। फिर हम लोग इनके फोर्थ वीडियोज में देखेंगे क्या कि जो Jean bodin है वो लॉ के बारे में क्या बोलते हैं, लॉ के ऊपर क्या थ्योरी देते हैं, ठीक है, उनको समझेंगे। फिर हम लोग फ्रेंड्स ये भी देखेंगे कि उनका प्राइवेट प्रॉपर्टी को लेकर के क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, टैक्सेशन को लेकर के क्या मतलब पॉइंट ऑफ व्यू है, उनकी हर एक थ्योरीज को हम लोग काफ़ी बारीकी से काफ़ी डिटेल में समझेंगे। और लास्ट में हम लोग उनके क्रिटिसिज्म वाले पॉइंट को भी देखेंगे कि आखिर किन किन आर्गूमेंट के साथ उनको उनके कॉन्सेप्ट को क्रिटिसाइज किया गया है। Getting it? तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग अब आगे बढ़ते हैं और Jean bodin के बारे में काफ़ी डिटेल में समझते हैं।
तो फ्रेंड्स, Jean bodin एक ऐसे प्रसिद्ध फ्रेंच फिलोसोफर थे, ठीक है, जिन्होंने सिक्सटीन सेंचुरी में मतलब अपने कई सारे महत्वपूर्ण कार्य द्वारा साम्राज्य, सत्ता और मैनेजमेंट जैसे कई विषय में काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट विचार दिए हैं, ठीक है। और उनका ये जो योगदान है ना, वो आज भी बहुत ही ज़्यादा रेलिवेंस है, आज के टाइम में भी बहुत ही ज़्यादा वो रेलिवेंस रखता है, ठीक है। जितना भी कॉन्सेप्ट कौन किसने दिए हैं, Jean bodin में Jean bodin ने दिए हैं, ठीक है। वो एक फिलोसोफर थे जो कि एक फ्रेंच के रहने वाले थे, ठीक है, वो फ्रांस के रहने वाले थे। तो चलिए फ्रेंड्स, पहले हम लोग उनके बारे में उनका एक ब्रीफ लाइफ स्केच समझ लेते हैं कि उनके बारे में, Jean bodin के बारे में, कि उनका जीवन किन किन चीज़ों से प्रभावित रहा, ठीक है, कैसे वो पले बढ़े, कहाँ उनका जन्म हुआ, उनके बारे में थोड़ा बहुत समझ लेते हैं ताकि उनके आने वाले सारे थ्योरीज को हम लोगों को समझने के लिए और भी ज़्यादा आसान हो जाएगा। उनका ये बेस तैयार करेगा हम लोगों को आगे समझने के लिए कि अगर उनका इंट्रोडक्शन को, उनके बायोग्राफी को अगर हम लोग अच्छे तरीके से लर्न करेंगे ना, तो उनका सारे कॉन्सेप्ट जिन्हें जितना भी थ्योरीज उन्होंने दिए हैं आगे जो कि हम लोग देखेंगे, उनको काफ़ी और अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। इसीलिए आज का ये वीडियो हमारा उनके लिए एक बेस के तौर पर काम करेगा, वो हमारा एक बेस तैयार करेगा। तो फ्रेंड्स, Jean bodin का जन्म जो है वो 1529 में एंजर्स नामक एक शहर है, एक सिटी स्टेट है फ्रांस का, ठीक है, वहाँ पे इनका जन्म होता है Jean bodin का। और वो जो दौर था 1529 का, तो हम लोगों को ये पता है कि 14 से 16 सेंचुरी का जो पीरियड था वो किसका पीरियड था, तो वो रेनेसां का पीरियड था, ठीक है। हम लोगों ने अभी हाल ही में Machiavelli सीरीज को कंप्लीट किया है, ठीक है। तो हम लोगों को ये पता होगा, अगर आप लोगों ने Machiavelli की सीरीज को काफ़ी अच्छे तरीके से कंप्लीट किया होगा तो आप लोगों को ये पता होगा कि जो मतलब कि जो ये पीरियड था 1529 यानी कि जो सिक्सटीन सेंचुरी का जो पीरियड था वो काफ़ी ज़्यादा मतलब अनसस्टेनेबल वाला था, मतलब कि अनस्टेबल पीरियड था। वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बदलाव आ रहे थे, काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन हो रहा था, ठीक है। ये रेनेसां पीरियड चल रहा था और इसीलिए जितना Machiavelli का कॉन्सेप्ट हम लोगों ने देखा कि जो Machiavelli को जिन जिन चीज़ों ने प्रभावित किया था, हम लोग वो सारे चीज़ों का मतलब कि इन्फ्लुएंस, उनका सारा इम्पैक्ट हम लोगों को Jean bodin के ऊपर भी दिखता है। Jean bodin जो है फ्रेंड, वो सिक्सटीन सेंचुरी की बहुत बड़े मतलब बहुत ही ज़्यादा एमिनेंट ये ह्यूमैनिस्ट फिलोसोफर माने जाते हैं, बहुत ही बड़े ये जूरिस्ट माने जाते हैं, लॉयर माने जाते हैं, ठीक है। हिस्टोरियंस भी बहुत बड़े हिस्टोरियंस थे Jean bodin, और साथ ही साथ ये पॉलिटिकल थ्योरिस्ट भी थे, ठीक है। ये पॉलिटिक्स में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट रखते थे और पॉलिटिक्स के टॉपिक को लेकर के इन्होंने बहुत ही ज़्यादा मतलब गहराई में बात कही है, ठीक है। बहुत ही सारे टॉपिक पे इन्होंने अपने योगदान दिए हैं, ठीक है, जिसको हम लोग आगे और भी डिटेल में समझेंगे। इनके जो पेरेंट्स थे फ्रेंड्स, वो थे गुइलामे बॉडिन जो इनके पिता का नाम था, ठीक है, और कैथरीन ड्यूटर जो थी ये इनकी माता का नाम था। आपको इनके नाम को याद करने का कोई भी आवश्यकता नहीं है, ठीक है। ये इन्होंने मैंने बस इसे एज ए मतलब नॉलेज के तौर पर डाल दिया कि आप लोग बस एक बार देख लें कि जो इनके पिता का नाम था, ठीक है, वो गुलामी बॉडिन था और इनकी माता का नाम कैथरीन ड्यूटर था, ठीक है।
चलिए फ्रेंड्स हम लोग अब आगे बढ़ते हैं। देखिए इनका जो ये मतलब कि जो Jean bodin थे वो एक वेल्दी बुर्जुआजी फैमिली में जन्म लिए थे, ठीक है। उनके जो पिता थे वो काफ़ी, देखिए बुर्जुआजी का मतलब क्या होता है ना, बुर्जुआजी का मतलब होता है एलिट क्लास, ठीक है, जो काफ़ी बड़े पैमाने पे हो, ठीक है, जो थोड़ा सा अमीर हो उनको बुर्जुआजी क्लास बोलते हैं। जिन जैसे कि जमींदार हो गया, जैसे कि बड़े बड़े राजघराने के लोग हो गए जिनके पास पावर है, सत्ता है, ठीक है, वो लोग क्या है, तो वो लोग बुर्जुआजी क्लास के लोग हैं। जबकि जो लोअर तबके के लोग हैं, जो थोड़ा कमजोर है, जो थोड़ा सा वीक है, जो वर्कर है, उन्हें प्रोलेटेरिएट बोला जाता है, ठीक है। लेकिन जो Jean bodin है उनका जन्म एक वेल्दी, एक अमीर परिवार में जन्म होता है, वो एक बुर्जुआजी फैमिली थे और इनके पिता जो है वो मतलब बड़े पैमाने पे एक टेलर माने जाते हैं, ठीक है। वो उनका जो जॉब था वो टेलर का था, लेकिन वो बड़े पैमाने पर था, इसीलिए इनका जो माना जाता है कि ये एक बुर्जुआजी फैमिली से बिलोंग करते थे। Bodin का जिस दौर में जन्म हुआ फ्रेंड्स, जिस टाइम में जन्म हुआ इनका, वो काफ़ी ज़्यादा मतलब कि अनस्टेबिलिटी वाला टाइम पीरियड था, ठीक है। वो, वो बहुत ही ज़्यादा अनहेवल टाइम पीरियड था। उसमें क्या हो रहा था कि फ्रांस जहाँ पे इनका जन्म हुआ था, उस फ्रांस में क्या था, बहुत ही ज़्यादा इंस्टेबिलिटी था, वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा वार चल रहे थे। किसके किसके बीच में, तो रिलीजन को लेकर के वार चल रहे थे, कैथलिक्स और प्रोटेस्टेंट के बीच में। कैथलिक कौन होता है, कैथलिक वो होता है जो कि चर्च के मतलब चर्च के सपोर्ट में होता है, ठीक है, उन्हें कैथलिक्स बोला जाता है। और प्रोटेस्टेंट कौन थे, जो बदलाव चाहते थे, जो उस रेनेसा पीरियड का पार्टिसिपेंट थे, ठीक है। वो चाहते थे कि नहीं, चर्च का बहुत ही ज़्यादा रेलेवेंस अब तक हो गया, अब हम लोग को चर्च को नहीं बल्कि कि मॉडर्नाइजेशन को एक्सेप्ट करना होगा, अब हम लोग को रिफॉर्म लाना है, ठीक है। तो ये जो रिफॉर्मिस्ट थे उसे प्रोटेस्टेंट बोला गया, और जो कैथलिक यानी जो चर्च के सपोर्ट में थे कि नहीं रिलीजन होना चाहिए, चर्च का जितना मतलब इंपॉर्टेंस था उस टाइम उसे कंटिन्यू रहना रहना चाहिए, ठीक है, जो उनके सपोर्ट में थे उन्हें कैथलिक्स बोला गया। और उसमें क्या हो रहा था कि कैथलिक और प्रोटेस्टेंट का बहुत ही ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था, बहुत ही ज़्यादा वार वाला सिचुएशन क्रिएट हो गया था किसके किसके बीच में, कैथलिक और प्रोटेस्टेंट के बीच में रिलीजन को लेकर के। और इसी टाइम पीरियड में Bodin का जन्म भी हुआ था। Jean bodin जो थे फ्रेंड्स वो बहुत ही ज़्यादा स्कॉलर थे, बहुत ही ज़्यादा वो स्कॉलर स्टूडेंट थे। उन्होंने काफ़ी बहुत ही ज़्यादा उनका रुचि था किसमें, अध्ययन में, एजुकेशन में काफ़ी ज़्यादा उनका रुचि था। और इसीलिए वो लॉ की पढ़ाई करने के लिए यूनिवर्सिटी ऑफ टॉल्सलॉ में गए थे, जो कि वहीं पे था, फ्रांस में ही था, ठीक है। बाद में उन्होंने पेरिस में जाकर के ही पढ़ाई की इनको लेकर के, ठीक है, और लॉ को लेकर के काफ़ी ज़्यादा उन्होंने अध्ययन किया, काफ़ी ज़्यादा स्टडी किया उस पर। और उनका जो मतलब वो बहुत ही ज़्यादा शौकीन थे फिलोसफी को लेकर के, ठीक है, उनको फिलोसफी पढ़ना बहुत ही ज़्यादा पसंद था। वो फिलोसफी के बारे में अक्सर मतलब बातें करते रहते थे, डिबेट करते रहते थे Jean bodin, ठीक है। और उन्हें क्लासेस के बारे में जानना भी बहुत ही ज़्यादा पसंद था। मतलब कि एक तरह से हम लोग कह सकते हैं कि जो Jean bodin थे वो काफ़ी स्कॉलर स्टूडेंट थे, उन्हें हर मतलब हर फील्ड में हर एक चीज़ों में जानने के बारे में काफ़ी ज़्यादा वो शौकीन रखते थे, ठीक है। यहाँ पे जो डेबल्ड है, dabbled in philosophy and the classic, उसका मतलब ही होता है कि काफ़ी ज़्यादा वो शौकीन थे। देखिए फ्रेंड्स, मेरा जो वीडियो होता है ना वो बहुत ही ज़्यादा मतलब कि थोड़ा सा हम लोग ऐसे ऐसे वर्ड का यूज़ करते हैं ताकि आप लोगों का जो वोकेबलरी है वो भी थोड़ा थोड़ा इम्प्रूव हो। क्योंकि मेरा मोटिव बस आप लोगों को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाना नहीं है, मेरा मोटिव ये है कि ताकि आप लोग इस चीज़ को मतलब क्लास देखते देखते ही आप लोग याद कर लो, साथ ही साथ आप लोग मतलब बहुत सारे नए वर्ड नए टर्म्स को भी आप लोग सीखो, ठीक है। और ताकि मतलब इससे क्या होगा कि आप लोगों का नॉलेज तो इम्प्रूव होगा ही, साथ ही साथ उनकी जितने भी अलग अलग फिलोसोफर के, जितने भी अलग अलग साइंटिस्ट के मतलब फिलोसफी साइंटिस्ट के जितने भी कॉन्सेप्ट है, जितने भी स्टेटमेंट है एज ए कोट, उनको भी आप इजीली ग्रैस्प कर सको। मैं इन सारे बातों का ध्यान रखता हूँ, इसीलिए अपनी वीडियोज़ में काफ़ी सारे टर्म, काफ़ी सारे कोट का यूज़ करता रहता हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स क्या होता है कि 1596 में Jean bodin का देहांत हो जाता है, उनका मृत्यु हो जाता है, ठीक है, जब वो 67 ईयर एज के थे, ठीक है। हालांकि फिर भी इनका जो राइटिंग है, इनका जो इतना भी कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है वो बहुत ही बड़ा इंड्योरिंग मार्क छोड़ करके जाते हैं पॉलिटिकल फिलोसॉफी को लेकर के। और उनका जो योगदान है, उनका जो रोल है ना मॉडर्न नेशन स्टेट को फॉर्म करने में, पॉलिटिकल स्ट्रक्चर को डिजाइन करने में, वो आज भी बहुत ही ज़्यादा रेलिवेंस रखता है, ठीक है। इसीलिए उनके कॉन्ट्रीब्यूशंस को हम लोग कभी भुला नहीं सकते हैं। उनका जितना कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है पॉलिटिक्स को लेकर के, पॉलिटिकल फिलोसॉफी को लेकर के, वो मतलब कि बहुत ही ज़्यादा बड़ा रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि Bodin's का मतलब कि Jean bodin का क्या-क्या इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन रहा है, उसको हम लोग काफ़ी अच्छे तरीके से हर एक पॉइंट को काफ़ी डिटेल में समझते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, जैसे कि हम लोगों को पता है कि जो जितने भी पॉलिटिकल स्कॉलर होते हैं, जितने भी पॉलिटिकल थिंकर होते हैं, पॉलिटिकल साइंटिस्ट होते हैं, वो, वो सारे लोग क्या होते हैं कि अपने टाइम के, अपने उस दौर के चाइल्ड होते हैं, ठीक है। जैसे कि हम लोगों ने Machiavelli को देखा था कि वो चाइल्ड ऑफ रेनेसां पीरियड था, ठीक है। तो का मतलब उसी के दौर में Bodin का भी जन्म हुआ था। इसीलिए क्या होगा ना, हम लोग को मतलब कि Machiavelli और Bodin को एक दूसरे से रिलेट करके, इंटरलिंक करके पढ़ने में काफ़ी और अच्छे तरीके से समझ में आएगा, ठीक है। तो क्या था कि जो Bodin थे उनका भी टाइम पीरियड कुछ वैसा ही था। उन्होंने रेनेसां पीरियड को काफ़ी नज़दीक से देखा था कि जितने भी बदलाव आ रहे थे, ठीक है, वो बदलाव के दौर को काफ़ी अच्छे तरीके से देखा था कि उसमें किस तरीके से वार हो रहे थे। सभी लोग अपने आप को सुप्रीम करने में लगे हुए थे, अपने आप को सुप्रीम प्रूव करना चाहते थे कि नहीं सबसे ज़्यादा पावरफुल रिलीजन है या सबसे ज़्यादा पावरफुल मॉडर्न साइंटिस्ट है या फिर सबसे ज़्यादा पावरफुल मतलब कौन है, कौन सा स्टेट है, ठीक है। वो सारे लोग अपने आप को सुप्रीम करने में लगे हुए थे। और उस दौर में मतलब कि Machiavelli जैसे थिंकर, Jean bodin जैसे स्कॉलर उभरते हैं, ठीक है। और उन्होंने उससे बाहर निकल करके उस रिलीजन और मतलब इस प्रोलेटेरिएट के जंग को लेकर के वहाँ से बाहर निकल के उन्होंने सोचा और उन्होंने अपने अपने कॉन्सेप्ट डेवलप किए, अपने अपने सिचुएशन को देख करके, अपने अपने सिचुएशन को एक्सपीरियंस करके, ऑब्जर्व करके उन्होंने अपने कॉन्सेप्ट को डेवलप किया।
कि जिन बातों को ये लोग लेकर के लड़ रहे हैं कि रिलीजन क्या होना चाहिए, चर्च का क्या रेलिवेंस होना चाहिए, ठीक है, पोप आने की जो पोप थे वहाँ पे उनका क्या रेलिवेंस होना चाहिए, उससे बढ़ करके वो लोग स्टेट के बारे में सोचना स्टार्ट किए कि नहीं स्टेट के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, रूलर के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और स्टेट कैसे आगे बढ़ सकता है, स्टेट कैसे वेलफेयर के रास्ते में जा सकता है, उनके बारे में उन्होंने सोचना स्टार्ट किया, ठीक है। इसीलिए हम लोगों को Machiavelli और Bodin के बारे में काफ़ी ज़्यादा सिमिलैरिटीज दिखता है। तो देखिए फ्रेंड्स, जो Bodin का कॉन्ट्रीब्यूशन है वैसे तो बहुत सारा है, तो हम लोगों ने क्या देखा, देखिए इनका जो पहला पॉइंट है ना, वो जो इनकी थ्योरी ऑफ सॉवरेनिटी है वो बहुत ही बड़ा रोल प्ले करता है Bodin के लाइफ में, ठीक है। और उन्होंने मतलब थ्योरी ऑफ सॉवरेनिटी के थ्रू जो उस टाइम का जितने भी प्रॉब्लम थे, ठीक है, उनके टाइम में उनके सराउंडिंग में आने के जो उनका प्लेस था फ्रांस, वहाँ पे और उनके नेबरिंग कंट्रीज के बीच में जिस तरीके का सिचुएशन चल रहा था, वहाँ के प्रॉब्लम को ऑब्जर्व करके उन्होंने कई सारे सॉल्यूशंस को प्रोवाइड करवाया था अपने मतलब कि बुक सॉवरेनिटी को लेकर के, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं फ्रेंड, देखिए Jean bodin का क्या मानना था, तो Jean bodin का ये मानना था कि किसी भी स्टेट में पीस यानी कि शांति तभी स्टैब्लिश हो सकता है, तभी रिस्टोर हो सकता है जब वहाँ पे जो मतलब कि जो प्रिंस होगा, जो राजा होगा ना, वो सॉवरेन होगा, ठीक है। उनके पास जितनी भी संप्रभुता होगी, जितने भी पावर होंगे वो एब्सोल्यूट होंगे, ठीक है। उन पर कोई भी दबाव नहीं होगा, ना ही उनके ऊपर कोई भी रिस्ट्रिक्शन होगा, वो एब्सोल्यूट होंगे, ठीक है। और individual power of the state होगा, मतलब जो स्टेट का पावर होगा ना वो मतलब सिर्फ इंडिविजुअल के पास होगा, यानी कि प्रिंस के पास होगा, उनका पावर एब्सोल्यूट होगा, उनके ऊपर यानी कि प्रिंस के ऊपर या राजा के ऊपर कोई भी ऐसा मतलब लीगल इम्पोजिशन नहीं लगा सकता, कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं लगा सकता है कि राजा क्या करेगा क्या नहीं करेगा, प्रिंस क्या कर सकता है क्या नहीं कर सकता है, उनको रोकने वाला और कोई नहीं होना चाहिए। बाकी सारा पावर स्टेट के पास, यानी कि स्टेट को एग्जीक्यूट करने वाला, रूल करने वाला प्रिंस के पास होना चाहिए। ये बिलीफ सिस्टम किसका था, तो ये Bodin का भी बिलीफ सिस्टम हम लोगों को दिखता है और Aristotle का भी बिलीफ सिस्टम दिखता है। इसीलिए ये बात तो कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि जो थिंकर होते हैं, जो स्कॉलर होते हैं, वो लोग अपने टाइम के अकॉर्डिंग चलते हैं, अपने टाइम के अकॉर्डिंग जो उन्होंने देखा है, जो उन्होंने एक्सपीरियंस किया है, उसके बेसिस पे उन्होंने अपने कॉन्सेप्ट को डिजाइन किया है। गेटिंग इट? और इसीलिए फ्रेंड्स हम लोगों को क्या दिखता है कि जो Bodin जो है वो काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस है सॉवरेनिटी को लेकर के स्टेट में, कि सॉवरेनिटी का क्या इंपॉर्टेंस होना चाहिए। इसीलिए वो सॉवरेनिटी को डिफाइन करते हैं इस तरीके से कि जो सॉवरेनिटी होता है वो absolute and perpetual power of the Commonwealth होता है, ठीक है। वो स्टेट को कॉमनवेल्थ बोलते हैं। कौन? Bodin, कि जो कॉमनवेल्थ है उसका मतलब वो स्टेट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो वो क्या कहते हैं कि जो स्टेट है वो एब्सोल्यूट होना चाहिए, वो परपेचुअल पावर का होना चाहिए, ठीक है। यानी कि परपेचुअल पावर कहने का मतलब क्या हुआ, तो उनका मतलब क्या होता है, जितने भी पावर वहाँ पे होंगे ना वो होना चाहिए किसके पास, प्रिंस के पास, ठीक है। वो जितने भी लगातार जितने भी वर्क करेगा स्टेट, वो सारा का मतलब जो कंट्रीब्यूशन होना चाहिए, जिसका भी उसका रोल होगा वो प्रिंस के पास होगा, ठीक है।
अगर प्रिंस मान लीजिए किसी डिसीजन को लेता है स्टेट के लिए, तो आपको ये मान के चलना पड़ेगा कि उनका डिसीजन को कोई भी टाल नहीं सकता है, क्योंकि वो एब्सोल्यूट है, वो प्रिंस है, वो राजा है, ठीक है। वो जो भी डिसीजन लेंगे अपने स्टेट के लिए वो सही डिसीजन लेंगे कॉमनवेल्थ के लिए, ठीक है। कॉमनवेल्थ का मतलब क्या है, तो स्टेट है, जैसा कि बॉडिन अपने थ्योरी में बताते हैं, ठीक है। वो बॉडिन रिप्रेजेंट करते हैं स्टेट को कॉमनवेल्थ का नाम दे करके। और ऐसा बॉडिन क्यों बोल रहे हैं फ्रेंड, देखिए जो बॉडिन ना, Jean bodin, वो अपनी एक्सपीरियंस के बेसिस पर बोल रहे हैं, जैसा कि उन्होंने एक्सपीरियंस किया है, ठीक है, क्योंकि उन्होंने फ्रेंच प्रोविंस में लॉयर का भी मतलब काम किया है, एज ए करियर उन्होंने लॉयर भी अपना काम किया है, एज ए करियर उन्होंने मतलब कि जज का भी प्रोफेशन को निभाया है, ठीक है। इसीलिए जितना भी उन्होंने प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस गेन किया है लीगल मैटर को लेकर के, गवर्नेंस को लेकर के, स्टेट को कैसे रन करना है, कैसे गवर्न करना है, उसको जो लेकर के उन्होंने एक्सपीरियंस किया है ना, उस एक्सपीरियंस के बेस पे ये सारा कॉन्ट्रीब्यूशन उन्होंने दिया है, सारा कॉन्सेप्ट उन्होंने डेवलप किया है। इसीलिए फ्रेंड्स हम लोगों को ये भी दिखता है कि जितने भी बॉडिन्स का राइटिंग है ना, उनका काफ़ी ज़्यादा सिग्निफिकेंट इम्पैक्ट रहा है पॉलिटिकल थॉट को लेकर के, जो यूरोप में डेवलप हुआ था उनके टाइम में और साथ ही साथ उनके पहले और उनके बाद भी, ठीक है, उनका काफ़ी ज़्यादा रेलेवेंस दिखता है। उनका जो आइडिया था ना सॉवरेनिटी को लेकर के, सेकुलरिज्म को लेकर के, वो काफ़ी ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूट करता है आज भी, ठीक है, मॉडर्न टाइम में भी मॉडर्न पॉलिटिकल थ्योरी को डेवलप करने में, स्टेट क्राफ्ट को बनाने में, ठीक है, कि स्टेट को कैसे रन करना है, स्टेट में क्या क्या इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करना है, ठीक है, ये सारे स्टेट क्राफ्ट को मैनेज करने में, मॉडर्न पॉलिटिकल थ्योरी को डेवलप करने में जिनका सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन रहता है ना, वो बॉडिन का थ्योरी का है, ठीक है। बॉडिन का रेलिवेंस बहुत ही ज़्यादा है फ्रेंड्स आज के टाइम में, इसीलिए आप इनके कंट्रीब्यूशन को कभी भी नकार नहीं सकते हैं। गेटिंग it. चलिए फ्रेंड्स हम लोग अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि बॉडिन का रिलीजियस को लेकर के क्या पॉइंट ऑफ व्यू था, ठीक है, कि वो रिलीजन के बारे में क्या सोचते हैं, अपने विचार क्या रखते हैं रिलीजन को लेकर के। फ्रेंड्स Jean bodin का जो पॉइंट ऑफ व्यू था रिलीजन को लेकर के, वो काफ़ी ज़्यादा हम लोगों को बैलेंस दिखता है, ठीक है, क्योंकि वो रिलीजन के बारे में कुछ अच्छा बातें बताते हैं और कुछ बुरा बातें बताते हैं कि रिलीजन में क्या सही है और क्या गलत है, ठीक है। तो ऐसा क्यों होता है, तो देखिए जब बॉडिन थे ना, वो अपने यूथ में, यानी कि वो बचपन से लगभग बोल सकते हैं, वो अपने यूथ के पीरियड से ही क्या करते थे कि वो कैथोलिक एजुकेशन लेना स्टार्ट करे थे। वो चर्च के बारे में जानना, रिलीजन के बारे में जानना, वो उनको कैथोलिक एजुकेशन बहुत ही ज़्यादा पसंद आता था, ठीक है। एक्चुअली उन्हें हर कुछ पढ़ना जानना उनको बहुत ही ज़्यादा पसंद आता था, इसीलिए उन्होंने कैथोलिक एजुकेशन भी बहुत ही ज़्यादा लर्न किया था, किसके मतलब अपने यूथ पीरियड से, ठीक है। और वो अपने मृत्यु तक मतलब कि चर्च का सपोर्ट करते थे कि, लेकिन हर एक पॉइंट को नहीं, कुछ कुछ पॉइंट को सपोर्ट करते थे, ठीक है। और इसीलिए हम लोग को दिखते हैं कि चर्च के काफ़ी ज़्यादा वो लॉयल थे अपने मतलब कि मृत्यु पीरियड तक भी वो काफ़ी ज़्यादा लॉयल थे चर्च को लेकर के। इसीलिए फ्रेंड्स देखिए जो बॉडिन थे ना, उनका काफ़ी ज़्यादा दृढ़ विश्वास था, काफ़ी ज़्यादा विल पावर था, उनका कन्विक्शन था किसके लिए, चर्च को लेकर के, रिलीजन को लेकर के। और ऐसा वो दिखाते भी थे, ठीक है, वो डेमोन्स्ट्रेट करते थे, दिखाते थे कि वो कहते थे क्या कि मतलब वो उनका जो बरीड होगा, ठीक है, जो उनका जो मतलब कि होता है कि डेड बॉडी के बाद जो उनका बरियल्स रहता है, वो क्या चाहते थे कि वो कैथोलिक चर्च के पास ही मतलब उनको गाड़ा जाए, उसको बरी किया जाए, ठीक है। एक किसका डिमांड था, तो ये Jean bodin का डिमांड था, क्योंकि उनको हमेशा से चर्च से, कैथोलिक से काफ़ी ज़्यादा लगाव रहा था अपने यूथ पीरियड से लेकर के अपने डेथ तक का, यानी 59 ईयर तक का, 57 मतलब 57 ईयर का मतलब उनको काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस रहा था कि मतलब वो कैथोलिक का सपोर्ट करते थे, चर्च का भी सपोर्ट करते थे, रिलीजन का भी सपोर्ट करते थे, लेकिन कुछ एक्सटेंट लेवल तक, जब तक कि वो स्टेट के बीच में बाधा ना बनने लगे, ठीक है। और इसीलिए वो काफ़ी ज़्यादा विश्वास रखते थे रिलीजन को लेकर के, और इसीलिए वो चाहते भी थे कि अगर उनका कभी मृत्यु हो, ठीक है, तो उनका जो बरियल्स हो वो कैथोलिक चर्च के पास ही मतलब कि उनको बरी किया जाए, उनको वहीं पर ही दफनाया जाए। लेकिन फिर क्या होता है फ्रेंड्स, जैसा कि जब जब वो क्या होता है कि जैसे कि उन्होंने रेनेसा पीरियड को काफ़ी नज़दीक से देखा था, इसीलिए हम लोगों को ये भी दिखता है कि वो अपने वो मिडिल ईयर में, अपने लाइफ के जब मिडिल ईयर में थे वो तो चर्च के काफ़ी खिलाफ भी हो गए थे, ठीक है। वो काफ़ी चर्च को काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज भी करने लगे थे, ठीक है। इसलिए देखिए उनका एंटी पेपाल सेंटीमेंट सेंटीमेंट इसलिए बन गया था। एंटी पेपाल का मतलब क्या होता है, पेपाल का मतलब होता है पोप, ठीक है, जो वहाँ पे होते हैं चर्च में, जो एक तरह से बोल सकते हैं मंदिर में जिस तरह से पुजारी होते हैं, ठीक है, उसी तरह मतलब कि चर्च में पोप होते हैं, ठीक है। तो वो उनका जो सेंटिमेंट था ना वो एंटी पेपाल हो गया था, ठीक है, वो पोप के खिलाफ हो गए थे और उनका जितना भी कॉन्सेप्ट दे रहे थे वो वो जनरली हम लोगों को एंटी पेपाल दिखता है, ठीक है, क्योंकि उस टाइम तक उनको अब ये लगने लग गया था कि जो चर्च है ना वो स्टेट के बीच में बाधा बन रहे हैं, ठीक है, वो पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी को ला रहे हैं, वो स्टेट में स्टेबिलिटी को भंग कर रहे हैं, वहाँ पे मतलब कि सही से वो स्टेट को डेवलप नहीं होना देना चाहते हैं, वहाँ पे वो रिलीजन पे ज़्यादा डोमिनेट करना चाह रहे हैं स्टेट के ऊपर। और इन सारी मतलब चीज़ों को एक्सपीरियंस करके देखते हुए क्या होता है कि उनका जो कॉन्सेप्ट रहता है, उनका जो माइंडसेट रहता है ना, वो एंटी पेपाल सेंटीमेंट का हो जाता है, वो चर्च के बारे में फिर गलत सोचने लग जाते हैं। और इसीलिए कभी-कभी क्या होता है हम लोगों को ये भी दिखता है कि इन सारे बातों को देख करके उनके जितने भी वर्क है उन सारे वर्क को देख करके हम लोगों को कभी-कभी ये भी लगता है कि जो मतलब जो Bodin है वो प्रोटेस्टेंट माने जाते हैं कि नहीं, जो Bodin है वो कभी-कभी प्रोटेस्टेंट के तौर पे भी हम लोग को दिखते हैं, यानी कि जो बदलाव चाहते हैं, जो रिफॉर्म चाहते हैं, ठीक है, जो कि चर्च के मतलब कि साथ में खड़े नहीं है, बल्कि वो चाहते हैं कि चर्च में बदलाव आए, जो पहले से चल रहा है और उसमें वैसा नहीं चलना चाहिए, अब उसमें कुछ ना कुछ बदलाव आना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट में फ्रेंड्स हम लोगों को ये भी दिखता है कि जो Bodin थे उनका जो बिलीफ था ना, उनका जो मानना था कि उस दौर में चर्च की वजह से ना मतलब उनका जो कोर बिलीफ था पॉलिटिक्स को लेकर के वो लगभग टूट सा गया था, ठीक है। और वो क्या बोलते थे कि ये इररिपेरेबल है, उसे सही नहीं किया जा सकता है, ठीक है, उसे वापस रिपेयर नहीं किया जा सकता है। और इसीलिए वो मानते थे कि मतलब किसी के मतलब किसी को कोई मजबूर नहीं कर सकता है कि वो रिलीजियस चीज़ों पे बिलीव करे, उनका ना करे, मतलब उनका बिलीफ या डिसबिलीफ पे किसी का कंट्रोल नहीं होना चाहिए, ठीक है। और इसीलिए वो क्या कहते हैं, जितना भी मतलब कि जो खराब हो रहा है ना वो इररिपेरेबल है, उसको कभी भी वापस सही नहीं, नहीं किया जा सकता है। अगर जितना वो सॉलिड उनका बिलीफ था पॉलिटिकल फैक्ट को लेकर के, अब वो टूटने लगा था चर्च की वजह से। इसीलिए हम लोगों को दिखता है कि जो अपने मिडिल फेज में वो क्या करते हैं कि चर्च के अगेंस्ट वो बात करने लगते हैं, उनका जितना भी मतलब कि कंटेस्ट रहता है वो चर्च के अगेंस्ट हम लोगों को दिखने लगता है। और इसीलिए फ्रेंड्स Bodin हम लोग को ये देखते ये कहते हुए दिखते हैं कि मतलब एवरी रिलीजन को to coexist in order to hold together the French nationality and even though unity of religion was lost. वो कहना चाहते हैं क्या कि देखिए रिलीजन को ना वो मतलब सबको हर एक रिलीजन को मतलब सबके साथ रहना चाहिए, ठीक है, एक दूसरे के साथ रहना चाहिए। इससे क्या होगा कि फ्रेंच का जो नेशनलिटी है वो बढ़ेगा। अगर हर एक रिलीजन एक दूसरे से मिल करके रहेगा तो इससे इससे किसी का नेशनलिटी घटेगा नहीं, बल्कि फ्रांस का नेशनलिटी को और ज़्यादा पावरफुल बनाया जा सकता है। ये तब भी पॉसिबल है जब रिलीजन को आप खो चुके हैं, मतलब रिलीजन का जो यूनिटी है उसको आप खो चुके हैं, लॉस्ट कर चुके हैं, तब भी ये पॉसिबल है कि आप फिर से हर एक रिलीजन को अगर को एग्जिस्ट हो जाए, अपने साथ रहने लगे, ठीक है, एक दूसरे के सपोर्ट करने लगे, तो वो रिलीजन भी बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकता है फ्रेंच की नेशनलिटी को इस्टेब्लिश करने में। Got it? तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि उनका और क्या-क्या पॉइंट ऑफ व्यू था, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, जिस तरीके के हम लोगों ने अभी तक इनके कॉन्सेप्ट के बारे में समझा कि जिस तरीके से बॉडिन रिलीजन को देखते थे कि रिलीजन को उन्होंने कैथोलिक का बहुत ही ज़्यादा स्टडी किया था, लेकिन उनका जो बीच में जो उन्होंने देखा कि मतलब चर्च की वजह से जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आ रही थी, इसीलिए क्या होता है कि वो थोड़ा बहुत प्रोटेस्टेंट का भी मतलब उनका दिखता है, लेकिन वो प्योर प्रोटेस्टेंट नहीं है, ठीक है। क्योंकि देखिए उसे क्या होता है कि जितने भी उनके क्रिटिक्स थे, जिनके बॉडिन के जितने भी क्रिटिक्स थे, वो ये कहते हैं कि जो बॉडी है ना वो प्रोटेस्टेंट के जैसा बिलीव करते हैं, लेकिन साथ ही साथ वो चर्च को प्रोटेक्ट भी तो करते हैं, ठीक है। इसीलिए बॉडिन का क्या कॉन्सेप्ट था कि देखिए जो रोमन कैथोलिक क्लर्जी है ना उसे वो तभी मतलब क्रिटिसाइज करते थे, तभी उनका बारे में गलत बोलते थे जब वो किसी गलत मतलब किसी गलत काम को प्रैक्टिस करता था, किसी गलत काम को वो बढ़ावा देता था, ठीक है, तभी वो मतलब ऐसा कोई डाउटफुल रिलीजन प्रैक्टिसेस करेगा चर्च, तभी उसको वो खराब बोलते थे कि नहीं चर्च तभी खराब है जब वो कोई गलत काम को प्रमोट कर रहा है, जब वो पॉलिटिक्स के बीच में आ रहा है, जब पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी को क्रिएट करने में सबसे बड़ा योगदान चर्च का रह रहा है, तभी वो बोलते कि नहीं चर्च गलत कर रहा है, चर्च यहाँ पे इस तरीके से इनका नहीं होना चाहिए, इस तरीके से इंटरफेयर नहीं करना चाहिए स्टेट के मामले में। क्योंकि फ्रेंड बॉडिन का ना बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बिलीफ था ट्रू रिलीजन को लेकर के, वो धर्म को बहुत ही ज़्यादा मतलब बहुत ही ज़्यादा वो बिलीव करते थे और इसीलिए वो कहते भी थे कि nothing other than looking to God with a purified spirit, ठीक है। इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं हो सकता है कि आप एक भगवान को इस तरीके से देखें, मतलब अपने प्योर स्पिरिट के साथ, अपने पूरे मन के साथ, पूरे क्लीन सोल के साथ अगर आप भगवान को देखते हैं ना तो आपको उससे ही बहुत ही ज़्यादा मतलब कि आपको एक अलग सा एनर्जी मिलता है। ये स्टेटमेंट बॉडिन का था, ठीक है। इसीलिए उन लोगों को दिखता है कि वो रिलीजन को बहुत ही ज़्यादा मतलब कि बहुत ही फर्वेंट बिलीव थे, बिलीवर थे किसके, ट्रू रिलीजन के, वो सच्ची धर्म को मानते थे। और इसीलिए उनके जितने भी कॉन्सेप्ट रहे हैं, उनके जितने भी थ्योरीज रहे हैं ना, वो हम लोग को बैलेंस दिखता है, ठीक है। उनके जितने भी पॉइंट ऑफ व्यू रिलीजन को लेकर के अदर चीज़ को लेकर के, वो काफ़ी ज़्यादा हम लोग को बैलेंस दिखता है। इसलिए कोई भी ये क्लेम नहीं कर सकता, ये श्योरली नहीं कह सकता है कि वो उनका जो कॉन्सेप्ट था वो कैथोलिक था या प्रोटेस्टेंट था, ठीक है, क्योंकि उन्होंने हर चीज़ को बैलेंस करके बताया था। वो रिलीजन पे बिलीव भी करते थे, लेकिन वो साथ ही साथ ये भी कहते थे कि जहाँ पे रिलीजन स्टेट के बीच में बाधा बनेगा, जहाँ पे पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी को क्रिएट करने में उनका योगदान रहेगा, वहाँ पे वो स्टेट को मतलब चर्च को वो प्रमोट नहीं करते थे, वहाँ पे चर्च को वो क्रिटिसाइज भी उन्होंने उसी लेवल पे किया है, ठीक है। इसीलिए हम लोग को दिखता है कि जो Jean bodin है वो काफ़ी डाइवर्स स्कॉलर है और इस इन, मतलब इनका जो योगदान है ना बहुत ही बड़े पैमाने पे है, क्योंकि ये कभी किसी एक पॉइंट को लेकर के उनको मतलब अंधापन के तौर पे प्रमोट नहीं कर रही है, हर एक एस्पेक्ट को देख करके, वहाँ की चीज़ों को देख करके, वहाँ पर क्या रेलेवेंस है उस चीज़ को देख करके अपने कंट्रीब्यूशन को ये दे रहे हैं, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग अब आगे बढ़ते हैं और ये देखते हैं कि Jean bodin का कौन-कौन सा इंपॉर्टेंट बुक है, ठीक है। वैसे तो इन्होंने कई सारे बुक लिखे हैं, ठीक है, लगभग 10-25 बुक इन्होंने लिखे हैं, लेकिन हम लोगों ने उसमें से कुछ बुक को पिक आउट किया है जो कि इनके इंपॉर्टेंट बुक माने जाते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो इनका जो पहला इंपॉर्टेंट बुक बनता है वो है the six book of the Commonwealth और रिपब्लिक, ठीक है। ये इनका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक है जो कि 1576 में इन्होंने पब्लिश किया था, जिसमें कि फ्रेंड्स हम लोगों को जो फ्रेंच का जो रिनेसा पीरियड चल रहा था वहाँ पे जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी थी और उसके बारे में वो पॉलिटिकल थॉट क्या रखते थे, उनका जो लीगल परसेप्शन था वो हम लोगों को ये किताब से मिलता है जो सिक्स बुक ऑफ कॉमनवेल्थ है, ठीक है, उसमें हम लोग को ये देखने को मिलता है। इनका जो सेकंड बुक है वो है method for the easy comprehensive of history, ठीक है। इनका जो सेकंड बुक है इससे हम लोग को ये पता चलता है कि जो इनके अर्ली वर्क थे, जो इसके स्टार्टिंग में ये जो मतलब लिखते थे उसमें से एक बुक था ये method of easy comprehensive of history, जिसमें कि ये हिस्ट्री के बारे में बताते हैं कि हिस्ट्री किस तरीके से स्टेट के लिए रेलिवेंस रखता है। जिस तरह से Machiavelli ने बताया था कि हिस्ट्री का क्या रेलिवेंस होता है, उस तरीके से इन्होंने भी हिस्ट्री के बारे में काफ़ी कुछ बताया है। तीसरा फ्रेंड्स इनका जो बुक दिखता है वो है सॉवरेनिटी के ऊपर, ठीक है, जिसमें कि वो एब्सोल्यूट और इंडिविजुअल स्टेट अथॉरिटी के बारे में बताते हैं कि जो प्रिंस है वो, वो किस तरीके से स्टेट को एब्सोल्यूट रखना चाहिए और इंडिविजुअल स्टेट अथॉरिटी होनी चाहिए कि जितना भी पावर है वो किसी एक के पास यानी कि स्टेट के पास और स्टेट के थ्रू प्रिंस के पास या रूलर के पास होनी चाहिए। ये उन्होंने बुक सॉवरेनिटी में बताया है। उनका जो फोर्थ इंपॉर्टेंट बुक है वो दिखता है Colloquium of the seven about secrets of the sublime, ठीक है। ये जो उनका बुक है ये 1683 में पब्लिश हुआ था, जिसमें ये बताते हैं कि उनका रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, ठीक है। उनके सारे रिलीजियस ऑफ पॉइंट ऑफ व्यू इस किताब से हम लोगों को मिलता है। उनका जो नेक्स्ट बुक है फ्रेंड्स वो है responses to the paradoxes of Malestroit, ठीक है। इसमें हम लोगों को क्या दिखता है कि जो पॉलिटिकल कंट्रोवर्सीज हुआ था उस टाइम में हर एक चीज़ को लेकर के, चाहे वो रिलीजन को लेकर के हो या स्टेट को लेकर के हो, कैथोलिक को लेकर के हो या प्रोटेस्टेंट को लेकर के हो, ये सारे कंट्रोवर्सीज हम लोग को इस किताब में देखने को मिलता है, ठीक है। उनका जो नेक्स्ट बुक है फ्रेंड्स वो रिपब्लिक पे अलग से एक बुक लिखे हैं, ठीक है, जिसमें ये बताते हैं कि गवर्नमेंट और पॉलिटिकल प्रिंसिपल क्या होना चाहिए, यानी कि बेसिकली इसमें वो स्टेट क्राफ्ट के बारे में बताते हैं कि गवर्नमेंट या उनका मतलब फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कैसा होना चाहिए और मतलब पॉलिटिकल प्रिंसिपल क्या होना चाहिए, किन किन सिद्धांतों के ऊपर चल करके एक प्रिंस को, एक राजा को, स्टेट को रन करना चाहिए। गेटिंग इट? तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये आज का इंट्रोडक्शन वीडियो काफ़ी पसंद आया हो, ठीक है। आप लोगों को एक बेस तैयार हो गया होगा, आप लोगों को समझने में बहुत ही ज़्यादा आसानी हुआ होगा कि जो Jean bodin का कॉन्सेप्ट है वो क्यों इस तरीके से डेवलप हुआ है, उनके पीछे क्या क्या रीज़न रहा है, रेनेसां का क्या इम्पैक्ट रहा है, रिलीजन का क्या इम्पैक्ट रहा है। आप लोगों को ये काफ़ी चीज़ें काफ़ी अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और अगर आप इस चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आने वाले सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, थैंक यू, बाय बाय।